Hit subscribe button and don't forget to press the bell icon for regular updates.
Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है CA Jasmeet Singh अरोड़ा और बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel CA Jasmeet Singh पे। तो बच्चों, आज सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग हुआ है उस ऑप्ट आउट नोटिफिकेशन के अगेंस्ट जो पीआईएल फाइल हुआ था उस रिगार्डिंग पे, और सुप्रीम कोर्ट ने icai से कहा है कि सर जो आपने ऑप्ट आउट नोटिफिकेशन इशू किया है वो टाइम बाउंड है और ये नोटिफिकेशन टाइम बाउंड नहीं हो सकता क्योंकि सिनेरियो जो है पेंडेमिक का वो कॉन्टिन्यूसली चेंज हो रहा है। हो सकता है बच्चा ऑप्ट आउट ना ले क्योंकि वो ग्रीन जोन में है, लेकिन कभी भी सिचुएशन ऐसी हो सकती है कि उसका ग्रीन जोन रेड जोन में कन्वर्ट हो सकता है, तो उस केस में वो बच्चा क्या करेगा? सुप्रीम कोर्ट ने icai से कहा है कि आपको ये ऑप्ट आउट का ऑप्शन जो है ये खुला रखना है। कभी भी कोई भी student due to this COVID nineteen opt out opt कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने icai से कहा है कि आप एक नया नोटिफिकेशन ड्राफ्ट करिए और सेकेंड ऑफ जुलाई को हियरिंग में उस ड्राफ्ट नोटिफिकेशन को हमारे सामने प्रेजेंट करिए, हम उसे अप्रूव करेंगे और उसके बाद आप उस नोटिफिकेशन को इशू करेंगे जो कि फाइनल होगा इस पर्टिकुलर केस में, मतलब कि ऑप्ट आउट वाले सिनेरियो में। क्लियर है? ये तो बात हो गई कि जो आपकी पीआईएल चल रही थी उस पर क्या स्टेटस था, उसका क्या अपडेट था। अब सर मुद्दे की बात यह आती है कि क्या फाइनली icai 29th ऑफ जुलाई से अपने एग्जामिनेशंस कंडक्ट करा पाएगा कि नहीं करा पाएगा। तो सर जो मुझे लगता है कि ये 29th ऑफ जुलाई से पेपर कंडक्ट हो पाना सॉर्ट ऑफ इम्पॉसिबल है, बिकॉज बहुत सारे स्टेट्स ऐसे हैं जिन्होंने थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक स्कूल्स को ओपन करने का परमिशन नहीं दिया है। आपके school colleges thirty first of July तक बंद रहेंगे। तो सर ऐसे सिनेरियो में जब आपके पास सेंटर्स ही अवेलेबल नहीं होंगे तो आप एग्जामिनेशन कैसे कंडक्ट कराओगे? दूसरा सिनेरियो, सर वेस्ट बंगाल में थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक लॉकडाउन कर दिया गया है और आज दोपहर में महाराष्ट्र में भी यही ऑप्शन लिया गया है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक लॉकडाउन रहेगा। यूपी में भी बहुत सारी सिटीज ऐसे हैं, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिनमें अभी लॉकडाउन का सिचुएशन चल रहा है। तो सर ऐसे सिनेरियो में जहां पर बहुत सारी सिटीज, बहुत सारे स्टेट्स लॉकडाउन फेज में चल रहे हैं, it will not be possible for the ICAI to conduct the examination. कोई भी स्टेट गवर्नमेंट, जहां तक मुझे लगता है, जहां तक मुझे लगता है, डिस्क्लेमर दे रहा हूं कि ये मेरा ओपिनियन है, जहां तक मुझे लगता है कि ये जुलाई में एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं हो पाएगा। तो अब मुद्दा ये आता है कि सर अगर जुलाई में एग्जाम कंडक्ट नहीं हो पाएगा तो क्या ये फिर से पोस्टपोन होगा अगस्त में, क्या ये कैंसिल होगा और सीधे ये मर्ज हो जाएगा नवंबर एग्जाम के साथ? देखिए जो सिनेरियो चल रहा है जहां पर हमारे पास डेली 18,000 टू 20,000 नए केसेस आ रहे हैं, ऐसे सिनेरियो में किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो एग्जामिनेशन कंडक्ट करा पाए।
मोर ओवर अभी जो हमारा फेस चल रहा है कोविड नाइनटीन का, वो अपवर्ड स्लोपिंग चल रहा है। अभी तक हमारा जो ग्राफ है वो डाउनवर्ड स्लोप पर नहीं आया। डाउनवर्ड स्लोप पे आने का मतलब ये हुआ कि सिचुएशन अंडर कंट्रोल है। अभी तक सिचुएशन अंडर कंट्रोल नहीं है, तो it is very difficult for the institution to conduct the exam. चाहे वो सीए इंस्टीट्यूट हो, चाहे सीएस इंस्टीट्यूट हो, चाहे सीएमए इंस्टीट्यूट हो, या फिर कोई भी एजुकेशन बॉडी हो, उसके लिए बहुत मुश्किल होने वाला है कि वो एग्जाम कंडक्ट करा पाएगी। बाकी ये मेरा ओपिनियन है, आपका क्या ओपिनियन है आप Comment करके मुझे जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि एग्जाम हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए उसको अलग रखो, प्रैक्टिकल सिनेरियो के हिसाब से बात करो, जो सिनेरियो चल रहा है उसको देखते हुए आप आंसर करो कि क्या आपको लगता है कि एग्जाम हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। क्लियर है? अब हम लोग वेट करते हैं सेकेंड ऑफ जुलाई का कि आपका क्या ड्राफ्ट नोटिफिकेशन icai लेकर आता है और क्या सुप्रीम कोर्ट उसे अप्रूवल देता है कि नहीं देता है। अब ये जो भी सिनेरियो है वो हमारा फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में क्लियर होगा, तो जुड़े रहते हैं और देखते हैं कि क्या अपडेट आती है जुलाई में। अपना ख्याल रखिए, घर पे रहिए, पढ़ाई करते रहिए, पढ़ाई को मत छोड़िए, अपनों का ख्याल रखिए। Tata, bye bye, take care.